और नमो एप पर भी बहुत से संदेश मिले हैं, मैं इसके लिए आपका बहुत आभारी हूँ, इस कारकम में हम सभी की कोशिश रहती हैं, कि एक दूसरे के प्रेणादाई प्रयासों की चर्चा करें, जनांदोलन से परिवर्तन की गाथा, पुरे देश को बताएं, इसी कडी में, मैं आज आपसे देश के एक ऐसे जनांदोलन की चर्चा करना चाहता हूँ, जिसका देश के हर नागरित के जीवन में बहुत महत्पा है, लेकिन उससे पहले, मैं आज की पीडी के नवजवानों से, 24-25 साल के युवाओं से, एक सवाल पूछना चाहता हूँ, और मेरे सवाल पर जुरूर सोचिये, क्या आपको पता है कि आपके माता-पिता, जब आपकी उम्रके थे, तो एक बार उनसे जीवन का भी अधिकार छिल लिया गया था, आप सोच रहे होंगे, कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये तो असंबव है, लेकिन मेरे नवजवान साथियों, हमारे देश में एक बार ऐसा हुआ था, ये बरसों पहले 1975 की बात है, जून का वही समय था, जब एमर्जन्सी लगाई गई थी, आपात का लागू किया गया था, उसमें देश के नागरिकों से सारे अधिकार छिन लिये गए थे, उसमें से एक अधिकार सम्विधान के आर्टिकल 21 के तहट सभी भारतियों को मिला राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टि भी था, उस समय भारत के लोकतंत्र को कुचल देने का प्रयास किया गया था, देश की अधालतें हर समयधानिक संस्ता, प्रेश सब पर नियंत्रन लगा जी आ गया था, सेंसर्शिप की यह हालत थी कि बिना स्विक्रूती कुछ भी छापा नहीं जा सकता था, मुझे आध है तब मशूर गायक किसोर कुमार जी ने सरकार की भावाई करने से इनकार किया, तो उन पर बेन लगा दिया गया, रेडियो पर से उनकी एंट्री हटा दी गई, लेकिन बहुत कोशिशों, हजारों गिरिपता दियों और लाखों लोगों पर अत्याचार के बाद भी, भारत के लोगों का लोग तंत्र से विष्वा दिगा नहीं, Rabbit भर नहीं दिगा, भारत के हम लोगों में सद्यों से जो लोगतंत्र के संसकार चले आ रहे हैं जो लोगतंत्रिक भावना हमारी रगरग में है आखिर कर जीत उसी की हुई भारत के लोगों ने लोगतांत्रिक तरीके से ही इमर्जन्सी को हटा कर वापस लोगतंत्र की स्थापना की ताना साही की मानसिक्ता को ताना साही वृत्ती प्रवुत्ती को लोगतांत्रिक तरीके से पराजित करने का ऐसा उधारन पूरी दुनिया में मिलना मुश्किल है स्वासियों के संगर्स का गवा रहने का साजेदार रहने का सवभाग्य मुझे भी मिला था लोग कंत्र के एक सैनिक के रूप में आज जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष का परव मना रहा है अम्रित महोत्सो मना रहा है तो आपात काल के उस भयावध दोर को भी हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए आने वाली पीडियों को भी भूलना नहीं चाहिए अम्रुत महोत्सो सेंक्डो वर्षों की गुलामी से मुक्ति की विजे गाता ही नहीं बलकि आजाजी के बाद के 75 वर्षों की यात्रा भी समेटे हुए है इत्यास के हर अहम पढ़ाव से सिखते हुए ही हम आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे देशवासियों हम मेंसे शायद ही कोई ऐसा हो जिसने अपने जीवन में आकास से जुड़ी कलपनाय न की हो बच्पन में हर किसी को आकास के चान, तारे, उनके कहानिया आकर्सित करती हैं युवाओं के लिए आकास छुना सपनों को साकार करने का परियाय होता है आज हमारा भारत जो इतने सारे ख्षेत्रों में सभलता का आकास छु रहा है तो आकाश या अंतरीक इससे अच्छुता कैसे रह सकता है बीते कुछ समय में हमारे देश में स्पेस सेक्टर से जुड़े कई बड़े काम हुए है देश की इनी उपलब्दियों में से एक है इन स्पेस नाम की एजन्सी का निर्मा एक ऐसी एजन्सी जो स्पेस सेक्टर में भारत के प्राइवेट सेक्टर के लिए नए अवसरों को प्रमोट कर रही है इस सुरुवात ने हमारे देश के युवाओं को विशेश रुप से आकरशित किया है मुझे बहुत से नवजवानों के इस से जुड़े संदेश भी मिले है कुछ दिन पहले जब मैं इन स्पेस के हेड़क्वाटर के लोकारपन के लिए गया था तो मैंने कई युवाओं स्टार्टप के आइडियाद और उत्सा को देखा मैंने उनसे काफी देर तक बात्चीत भी की आप भी जब इनके बारे में जानेंगे तो हैरान हुए बिला नहीं रह पाएंगे जैसे की स्पेस स्टार्टप की संख्या और स्पीड को ही ले लीजे आज से कुछ साल पहरे तक हमारे देश में स्पेस सेक्टर में स्टार्टप के बारे में कुछ सोचता तक नहीं था आज इनकी संख्या सो से भी ज़्यादा है इस सभी स्टार्टप ऐसे ऐसे आइडिया पर काम कर रहे हैं जिनके बारे में पहले या तो सोचा ही नहीं जाता था या फिर प्राइवेट सेक्टर के लिए असंभव माना जाता था उधान के लिए चेन्नेई और हैदराबाद के दो स्टार्टप से अगनिकूल और स्काइरूट ये स्टार्टप ऐसे लाँच वेहिकल विक्सित कर रही हैं जो अंतरीक्ष में छोटे पेलोर्स लेकर जाएंगे इससे स्पेस लाँचिंग की कीमत बहुत कम होने का अनुमान है ऐसे ही हैदराबाद का एक और स्टार्टप स्ट्रू स्पेस सेट्रेलाइट डिप्लोयर और सेट्रेलाइट के लिए हाइट टेक्नलोजी सोलर पैनलस पर काम कर रहा है मैं एक और स्पेस टार्टप दिगन तरा के तनवीर एहमत से भी मिला था जो स्पेस के कच्चरे को मैप करने का प्रयास कर रहे हैं मैंने उन्हें एक चैलेंज भी दिया है कि वो ऐसी टेक्नलोजी पर काम करें जिसे स्पेस के कच्चरे का समाधान निकाला जा सके दिगन तरा और दूप स्पेस दोनों ही तीस जुन को इस्तरों के लाउंच वहिकल से अपना पहला लाउंच करने जा रहे हैं इसी तरह बैंगलूरू के एक स्पेस स्टार्ट अप एस्ट्रॉम की फाउंडर नेहा भी एक कमाल के एडिया प्रकाम कर रही है ये स्टार्ट अप ऐसे फ्लेट एंजीना बना रहा है जो नए कवल छोटे होंगे बलकि उनकी कॉस भी काफी कम होगी इस टेक्नलोजी की डिमाण पूरी दुनिया में हो सकती है साथियों इन स्पेस के कारकम में मैं मैंसाना की स्कूल स्टूडेंट बेटी तन्वी पटेल से भी मिला था वो एक बहुत ही छोटी सेटेलाइट पर काम कर रही है जो अगले कुछ महिनों में स्पेस में लौंच होने जा रही है तन्वी ने मुझे गुजराती में बड़ी सरलता से अपने काम के बारे में बताया था तन्वी की तरह ही देश के करीब साड़े साथ सो स्कूल स्टूडेंट अमरित महवसों में ऐसे ही पचचतर सेटेलाइट पर काम कर रहे हैं और भी खुशी की बात है कि इन में से जादातर स्टूडेंट देश के छोटे शहरों से हैं साथियों ये वही युवा है जिनके मन में आज से कुछ साल पहले स्पेस सेक्टर की छवी किसी सिक्रेट मिशन जैसी होती थी लेकिन देश ने स्पेस रिफॉर्म्स किये और वही युवा अब अपनी सेटेलाइट लाउंच कर रहे हैं जब देश का युवा आकास छुने को तयार है तो फिर हमारा देश कैसे पीछे रह सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मन की बात में अब एक ऐसे विशे की बात जिसे सुनकर आपका मन प्रफुलिद भी होगा और आपको प्रेणा भी मिलेगी बीते दिनों हमारे अलम्पिक गोल्ड मेडल विजेता निरज चोपड़ा फिर से सुर्खियों में चाहे रहे अलम्पिक के बाद भी वो एक के बाद एक सफरता के नए नए किर्थेवान स्थापित कर रहे है फिन्लेंड में निरज ने पावो नुर्मी गेम्स में सिल्वर जीता यही नहीं उन्होंने अपने ही जैवलिन थोके रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया कोवर्टोन गेम्स में निरज ने एक बार फिर गोल्ड जीतकर देश का गवरो बढ़ाया यही होशला आज के युवा की पहचान है स्टार्ट अप से लेकर स्पॉर्ट्स वर्ल तक भारत के युवा नए नए रिकॉर्ड बना रहे हैं अभी हाल में ही आयोजित हुए खेलो इंडिया यूद्स गेम्स में भी हमारे खिलाडियों ने कई रिकॉर्ड बनाए आपको जानकर अच्छा लगेगा कि इन खेलों में कुल बारा रिकॉर्ड टूटे हैं इतना ही नहीं ग्यारा रिकॉर्ड्स महिला खिलाडियों के नाम दर्ज हुए हैं मनिपूर की एम मार्टिना देवी ने वेट लिप्टिंग में आठ रिकॉर्ड्स बनाए हैं इसी तरह संजना, सोनाक्षी और भावना ने भी अलग-अलग रिकॉर्ड्स बनाए हैं अपनी महनत से इन खिलाडियों ने बता दिया है कि आने वाले समय में अंतरराष्ट्य खेलों में भारत की साख कितनी बढ़ने वाली हैं मैं सभी खिलाडियों को बधाय भी देता हूं और भविश के लिए सुपकामनाय भी देता हूं साथियों खेलो इंडिया यूद गेम्स की एक और खास बात रही हैं इस बार भी कई ऐसी प्रतिभाएं उभर कर सामने आई हैं जो बहुत साधार परिवारों से हैं इन खिलाडियों ने अपने जीवन में काफी संगर्स किया और सफलता के इस मुकाम तक पहुँचे हैं इनकी सफलता में इनके परिवार और माता पिता की भी बड़ी भूमिका है सत्तर किलोमेटर साइकलिंग में गोल्ड जितने वाले स्रीनगर के आदिल अलताव के पिता टेलरिंग का काम करते हैं लेकिन उनों ने अपने बेटे के सपनों को पूरा करने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ी आज आदिल ने अपने पीता और पूरे जमू कश्मिल का सीर गर्व से उंचा किया है बेट लिप्टिंग में गोल्ड जितने वाले चिन्ने के एल धनुष के पिता भी एक साधारन कार्पेंटर है सांगली की बेटी काजोल सरगार उनके पिता चाय बेचने का काम करते हैं काजोल अपने पिता के काम में हाथ भी बटाती थी और बेट लिप्टिंग की प्रेक्टिस भी करती थी उनकी और उनके परिवार के महनत रंग लाई और काजुल ने वेट लिप्टिंग में खुब भावाही बटोरी है ठिक इसी प्रकार का करिश्मा रोहतक की तनु ने भी क्या है तनु के पिता राजबीर सी रोहतक में एक स्कूल के बस ड्रावर है तनु ने कुस्ति में स्वनपदक जीत कर अपना और अपने परिवार का अपने पापा का सपना सच करके दिखाया है साथियों खेल जगत में अब भारतिय खिलाडियों का दबबा तो बढ़ी रहा है साथ ही भारतिये खेलों की भी नहीं पहचान बन रही है जैसे कि इस बार खेलों इंडिया यूद गेम्स में अलेंपिक में शामिल होने वाली स्परधाओं के अलावा पांच स्वदेसी खेल भी शामिल हुए थे ये पांच खेल है गतका, ठांगता, योगासन, कलरिया पट्टू और मल्खम साथियों भारत में एक ऐसे खेल का अंतराष्ट्य टूर्नामेट होने जा रहा है जिस खेल का जन्म सद्यों पहले हमारे ही देश में हुआ था भारत में हुआ था, ये आयोजन है 28 जुलाइशे शुरू हो रहे सत्रंज अलम्प्याड का, इस बार सत्रंज अलम्प्याड में 180 से भी जादा देश हिस्सा ले रहे हैं खेल और फिटनेस की हमारी आज की चर्चा एक और नाम के बिना पूरी नहीं हो सकती ये नाम है तेलंगणा की माउंटेनियर पूरुना मालाबत का पूरुना ने सेवन समिट्स चैलेंज को पूरा कर काम्याभी का एक और परचम नहराया है सेवन समिट्स चैलेंज यानि दुनिया की साथ सबसे कठीन और उंची पहाड़ियों पर चड़ेने की चुना होती है पूरुना ने अपने बुलंद हॉस्टलों के साथ नौर्थ अमेरिका की सबसे उंची चोटी माउंट देनाली की चड़ाई पूरी कर देश को गवरुनाजित किया है पूर्णा भारत की वही बेटी है जिन्होंने महतेरा साल की उम्मर में माउंट एवरेश्ट पर जीत हासिल करने का अध्भूत कार्णामा कर दिखाया था साथियों जब बात खेलों की हो रही है तो मैं आज भारत की स्थरवादिक प्रतिभासाली क्रिकेटरों में उनमें से एक मिताली राज की भी चर्चा करना चाहूँगा उन्होंने इसी महिने क्रिकेड से सन्यास की गोश्णा की है जिसने कई खेल प्रेमियों को भाव कर दिया है मिताली महज एक साधरन खिलाडी नहीं रही है बलकि अनेक खिलाडियों के लिए प्रेनास्रोत भी रही है मैं मिताली को उनके भविश के लिए धेर सारी शुब कामनाई देता हूँ मेरे प्यारा देश्वास क्यों हम मन की बात में वेश्टू वेल से जुड़े सफल प्रहासों की चर्था करते रहे हैं ऐसा ही एक उदानना है मिजोरम की राजधानी आईजवाल का आईजवाल माए एक खुबसरत नदी है चिटे लूई जो बरसों की उपिक्षा की चलते गंदगी और कचरे के धेर में बदल गई हैं पिछले कुछ बरसों में इस नदी को बचाने के लिए प्रहास शुरू हुए हैं इसके लिए स्थानिये एजन्सियां स्वैम से भी संस्ताएं और स्थानिये लोग मिलकर सेव चीटे लूई एक्षन प्लान भी चला रहे हैं नदी की सफाय के सभ्यान ने वेश से वेल्द क्रियेशन का आउसर भी बना दिया है दरसल इस नदी में और इसके किनारों पर बहुत बड़ी मात्रा में प्लास्टिक और पॉलिथिन का कच्रा भरा हुआ था नदी को बचाने के लिए काम कर रही संस्ता ने इसी पॉलिथिन से सड़क बनाने का फैस्कला दिया यानि जो कच्रा नदी से निकला उससे मिजरम के एक गाउं में राज की पहली प्लास्टिक रोड बनाई गई यानि स्वच्थता भी और विकास भी साध्यों ऐसा ही एक प्रयास पुडुचेरी के युवाओं ने भी अपनी स्वएम से भी संस्ताओं के जरिये शुरू किया है पुडुचेरी समंदर के किनारे बसा है वहां के बीचेज और समुद्री खुबसूरती देखने बड़ी संख्या में लोग आते हैं लेकिन पुडुचेरी के समंदर तरट पर भी प्लास्टिक से होने वाले गंद की बंड रही थी इसलिए अपने समंदर विचेज और एकोलोजी को बचाने के लिए यहां लोगों ने री सैकलिंग फर लाइफ अभ्यान शुरू किया है आज पुडुचेरी के कराईकल में हजारों किलो कच्रा हर दिन कलेक किया जाता है और उसे सेग्रिगेट किया जाता है इसमें जो और्गेनिक कच्रा होता है उससे खाद बनाई जाती है बाकी दूसरी चीजों को अलग करके री सैकल कर लिया जाता है इस तरह के प्रयास प्रेना दाई तो है ही, सिंगल यूज प्लास्टिक के घिलाप भारत के अभ्यान को भी गति देते हैं साथियों, इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो हिमाचल प्रदेश में एक अनोखी साइकलिंग रेली भी चल रही है मैं इस बारे में भी आपको बताना चाहता हूँ, स्वच्थता का संदेश लेकर साइकल सवारों का एक समूँ, शिमला से मंडी तक निकला है पहाडी रस्तों पर करिपोने 200 किलोमेटर की ये दूरी, ये लोग साइकल चलाते हुए ही पूरी करेंगे इस समूँ में बच्चे भी और भुजूर्ग भी है, हमारा परियावरन स्वच्चर है, हमारे पहाड, नदिया, समंदर स्वच्चर है, तो स्वास तभी उतना ही बहतर होता है जाता है आप मुझे इस तरह के प्रयासों के बारे में जरू लिखते रही है मेरे प्यारे देश्वासियों, हमारे देश में मानसुन का लगातार विस्तार हो रहा है अनेग राज्यों में बारिस बढ़ रही है, ये समय जल और जल सवरक्षन की दिशा में विशेश प्रयास करने का भी है हमारे देश में तो सदियों से ये जिम्मेदारी समाजी ही मिलकर उठाता रहा है आपको याद होगा, मन की बात में हमने एक बार स्टेप वेल्स इन बावडियों की विरासत पर चर्चा के थी बावडी उन बड़े कुओं को कहते हैं, जिन तक सीधियों से उतर कर पहुंचते हैं राजस्तान के उधैपूर में ऐसी ही सेंकडो साल पुरानी एक बावडी है सुल्तान की बावडी इसे राव सुल्तान सी ने बनवाया था, लेकिन उपेक्षा के कारण धीरे धीरे ये जगर दिरान होती गई और कुडे कचरे के धेर में तब्दिल हो गई है एक दिन कुछ युवा ऐसे ही घुमते हुए इस बावडी तक पहुँचे और इसकी स्थिती देखकर बहुत दुखी हुए इन युवाओं ने उस इक्षन सुल्तान की बावडी की तस्वीर और तकदीर बदलने का संकल्प लिया उन्होंने अपने इस मीशन को नाम दिया सुल्तान से सूर्तान आप सोच रहे होंगे कि इस सूर्तान क्या है दरसल अपने प्रयासों से इन युवाओं ने ना सिर्फ बावडी का काया कल्प किया बलकि इसे संगीत के सूर्प और तान से भी जोड़ दिया है सुल्तान की बावडी की सभाय के बाद उसे सजाने के बाद वहाँ सूर्प और संगीत का कारकम होता है इस बदलाव की इतनी चर्चा है कि विदेश चीव भी कई लोग इसे देखने आने लगे हैं इस सफल प्रयास की सबसे खास बात यह है कि अभ्यान सुरू करने वाले युवा चार्टर अकॉंटन्स है संयोग से अब से कुछ दिन बाद एक जुलाई को चार्टर अकॉंटन्स डेख है मैं देश के सभी सियेस को अग्रिम बदाई दिता हूँ हम अपने जलस्रोतों को संगीत और अन्य सामाजी कारिकमों से जोड़ कर उनके प्रती इसी तरह जागुरूत्ता का भाव पैदा कर सकते हैं जल सवरक्षन तो वास्तों में जीवन सवरक्षन है आपने देखा होगा आज कल कितने ही नदी महोसों होने लगे हैं आपके शहरों में भी इस तरह के जो भी जलस्रोत है वहां कुछ न कुछ आयोजन अवश्य करें मेरे प्यारे देश्वासियों हमारे उपनिश्दों का एक जीवन मंत्र है चरैवेती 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 आपने भी इस मंत्र को जुरूर सुना होगा इसका आर्थ है चलते रहो चलते रहो ये मंत्र हमारे देश में इतना लोगपुरिय इसलिए है क्योंकि सतत चलते रहना गती सिल बने रहना ये हमारे स्वभाव का हिस्सा है एक राष्ट के रुप में हम हजारों सालों की विकास यात्रा करते हुए यहां तक पहुंचे हैं एक समाज के रुप में हम हमेशा नए विचारों नए बडलावों को स्विकार करके आगे बढ़ते आए हैं इसके पीछे हमारी सांसकुर्तिक गतिशिल्ता और यात्राओं का बहुत बड़ा योगदान है इसलिए तो हमारे रुशियों मुन्यों ने तिरसी यात्रा जैसी धार्मिक जिम्मेदारियां हमें सौपी थी अलग-अलग तिरसी यात्राओं पर तो हम सब जाते ही हैं आपने देखा है कि इस बार चारधाम यात्रा में किस तरह बड़ी संख्या में स्रध्धालू सामिल हुए हमारे देश में समय समय पर अलग-अलग देव यात्राएं भी निकलती हैं देव यात्रा यानी जिसमें केवल स्रध्धालू ही नहीं बलकि हमारे भगवान भी यात्रा पर निकलते हैं अभी कुछी दिनों में एक जुलाई से भगवान जगनात की प्रसिद्य यात्रा शुरू होने जा रही है उडिशा में पूरी की यात्रा से तो हर देश्वा से परिचीत है लोगों का प्रयास रहता है कि इस अवसर पर पूरी जाने का सौभागे मिले दूसरे राज्यों में भी जगनात यात्रा खूब दुमधाम से निकाली जाती है भगवान जगनात यात्रा अशार्ड महिने की दृतिया से शुरू होती है हमारे ग्रंतों में अशार्ष्य दृतिय दिवसे रत्यात्रा इस तरह संस्कुरू स्लोकों में बरनन मिलता है गुजरात के अमदाबाद में भी हर वर्ष आशार द्वितियां से रथ्यात्रा चलती है मैं गुजरात में था तो मुझे भी हर वर्ष इस यात्रा में सेवा का सौभागे मिलता था आशार द्वितियां जिसे आशारी बीज भी कहते हैं इस दिन से ही कच्छ का नवर्ष भी शुरू होता है मैं मेरे सभी कच्छी भाईयों बहनों को नवर्ष की शुबकामनाय भी देता हूँ मेरे लिए इसलिए भी ये दिन बहुत खास है मुझे आद है आशार द्वितियां से एक दिन पहले यानि आशार की पहली तीची को हमने गुजरात में एक संस्कृत उत्सव की शुरुवात की थी जिसमें संस्कृत भाषा में गीत, संगीत और संस्कृतिक कारकम होते हैं इस आयोजन का नाम है आशारष्य प्रथम दिवसे उत्सव को ये खास नाम देने के पीछे भी एक बज़े हैं दरसल संस्कृत के महान कभी कालिदास दे आशार महिने से ही वर्षा के आगमन पर मेग दूतम लिखा था मेग दूतम में एक श्लोग है आशारष्य प्रथम दिवसे मेगम अस्लिष्ट सानुम यानि आशार के पहले दिन परवत सिखरों से लिप्टे हुए बादल यही श्लोग इस आयोजन का आधार बना साथियों अमदाबाद हो या पूरी भगवान जगनात अपनी स्यात्रा के जरिये हमें कई गहरे मानविय संदेश भी देते हैं भगवान जगनात जगत के स्वामी तो है ये लेकिन उनकी यात्रा में गरीब और वन्चीतों की विशेश भागिदारी होती है भगवान भी समाज के हर वर्ग और व्यक्ति के साथ चलते हैं ऐसे ही हमारे देश में जितनी भी यात्रा होती हैं सब में गरीब अमीर उंच नीच ऐसे कोई भेदभाव नजर नहीं आते हैं सारे भेदभाव से उपर उठकर यात्रा ही सर्वोपर ही होती हैं जैसे कि महाराष्ट में पंधरपूर की यात्रा के बारे में आपने जुरूर सुना होगा पंधरपूर की यात्रा में कोई भी न बड़ा होता है न छोटा होता है हर कोई वारकरी होता है भगवान विठल का सेवक होता है अभी चार दिन बाद ही तीस जुन से अमरनात्य आत्रा भी शुरू होने जा रही है पुरे देश से स्रधालू अमरनाथ यात्रा के लिए जम्मु कश्मीर पहुंचते हैं जम्मु कश्मीर के स्थानिय लोग उतनी ही स्रधा से इस यात्रा की जिम्मदर्य उठाते हैं और तीत यातियों का सयोग करते हैं साथ्यों, दक्षिन में ऐसा ही महत्व सब्रिमाला यात्रा का भी है? सब्रिमाला की पहडियों पर भगवान अयप्पा के दर्सन करने के लिए ये यात्रा तब से चल रही है जब ये रास्ता पूरी तरह जंगलों से घिरा रहता था. आज भी लोग जब इन यात्राओं में जाते हैं तो उसे धार्मिक अनुस्ठानों से लेकर रुकने ठहरने की व्यवस्ता तक गरीबों के लिए कितने अवसर पएदा होते हैं। आत्राओं में स्रध्धालूं के लिए सुविधाय बढ़ाने के लिए इतने सारे प्रयास कर रहा है। आप भी ऐसी किसी यात्रा पर जाएंगे तो आपको अध्यात्म के साथ साथ एक भारत स्रेश्ट भारत के भी दर्शन होंगे। मेरे प्यारे देश वास्यों, हमेशा की तरह इस बार भी मन की बात के जर्ये आप सभी से जुड़ने का यह अनुभव बहुती सुखद रहा। हमने देश वास्यों के सभलताओं और उपलब्दियों की चर्चा की, इस सब के बीच हमें कोरोना के खलाब साथानी को भी धान रखना है। हाला कि संतोष की बात है कि आज देश के पास वैक्सिन का व्यापक सुरक्षा कबज मौजूद है। हम दो सो करोड वैक्सिन डोज के करीब पहुँच गए हैं। देश में तेजी से प्रिकोशन डोज भी लगाई जा रही है। अगर आपकी सेकंड डोज के बाद प्रिकोशन डोज का समय हो गया है, तो आप ये तीसरा डोज जुरूर लें। अपने परिवार के लोगों को खासकर बुज़रकों को भी प्रिकोशन डोज लगवाएं। हमें हाथों के सभाई और मास जैसी जरूरी सावधाने भी बरतनी ही है। हमें बारिस के मौसम में आसपांस गंदगी से होने वाली बिमारियों से भी आगहा रहना है। आप सब सजग रहिए, स्वस्त रहिए और ऐसी ही उर्जा से आगे बढ़ते रहिए। अगले महिने हम एक बार फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। झाले महिने हम ईटा आसपांस आग। यह झाले